चलिए seo कोर्स में आगे बढ़ने से पहले हमें पता होना चाहिए about the search engines. So आज की इस वीडियो के अंदर जो है मैं आपको बताने वाला हूं all about search engines. तो चार क्वेश्चंस के आंसर मैं आपको देने वाला हूं कि search engine की शुरुआत कैसे हुई, search engine होता क्या है, अगर गूगल नहीं होता हमारी लाइफ कैसी होती, और डेफिनेटली सबसे इंपॉर्टेंट कि क्या एक गूगल ही एकमात्र search engine है। तो चलिए इन चारों क्वेश्चन के जो है आंसर इस वीडियो के अंदर देने वाला हूं। बढ़ते हैं इस वीडियो में आगे। सो गाइस, मेरा नाम है मंजीत सिंह और आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल Digital Manjit. तो गाइस, सबसे पहले बात कर लेते हैं पहले क्वेश्चन की कि search engine की जो है शुरुआत कैसे हुई। सो बेसिकली जब इंटरनेट ग्रो करना स्टार्ट किया तो ऐसे में जो है बहुत सारी नई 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 वेबसाइट जो है वो बननी स्टार्ट हो गई, और जैसे वेबसाइट्स बननी चालू हो गई लेकिन यहां पर एक बहुत बड़ा चैलेंज आ गया, और वो चैलेंज ये था कि जो भी वेबसाइट बन रही है उनको लोगों तक पहुंचाया कैसे जाए, क्योंकि वेबसाइट तो बन रही है, जब तक जो जिसको बता रहा था वो तो आता था ट्रैफिक, लेकिन बाकी लोग जो है उसको सर्च भी नहीं कर, मतलब उनको पता ही नहीं है कि ऐसी कोई वेबसाइट भी एग्जिस्ट करती है कि नहीं। जब ये चैलेंज जो है सब सबके सामने आया तो यहां पर गूगल ने जो है इसमें एक अपॉर्चुनिटी दिखी और एक ऐसा प्लेटफॉर्म रेडी कर दिया जिसको आज की डेट में हम कहते हैं गूगल search engine, राइट। तो चलिए दूसरा जो सवाल है हमारा उसकी तरफ में बढ़ते हैं, और दूसरा हमारा सवाल है कि search engine कहते किसको हैं। तो चलिए गूगल ने जो अपॉर्चुनिटी ली उसी को यहाँ पे लिंक कर देते हैं, और गूगल ने अपॉर्चुनिटी ली और एक बहुत ही सिंपल कॉन्सेप्ट के साथ में इसको शुरुआत करी गई, और शुरुआत ऐसी करी गई कि जितनी भी वेबसाइट्स हैं उन सभी के जो लिंक्स हैं या उनसे रिलेटेड जो भी डेटा है वो इसने अपने एक सर्वर के ऊपर में स्टोर करना स्टार्ट कर दिया, और जिसके बेसिस के ऊपर में जो है यहां पर लोगों को एक ऐसा प्लेटफॉर्म मिल गया जब उनको कुछ भी सर्च करना है तो वो अपना कीवर्ड डालते और उससे रिलेटेड अगर कोई भी वेबसाइट अवेलेबल है तो वो यहां पे सर्च में आने लग गई। एंड स्लोली ग्रेजुअली जो है जैसे जैसे डिमांड बढ़ती गई, जैसे जैसे नंबर ऑफ वेबसाइट्स बढ़ती गई, वैसे वैसे गूगल ने जो है इस पूरे search engine के अंदर बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट एल्गोरिदम्स का जो है इस्तेमाल किया उस डेटा को फिल्टर आउट करने का, और यही हम इस पूरे seo कोर्स के अंदर सीखने वाले हैं। अगर आप seo पूरा हंड्रेड परसेंट सीखना चाहते हैं तो इस कोर्स के साथ में बने रहें और हमारे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कर लें। चलिए तीसरा क्वेश्चन जो है हमारा वो है यहां पे कि आपका जो search engine नहीं होता तो क्या होता। तो वो मैंने ऑलरेडी आंसर दे दिया कि अगर search engine नहीं होता तो हमें कौन सी नई वेबसाइट्स हैं, कौन सा रिलेटेड डेटा अवेलेबल है, कौन कौन सी ऐसी वेबसाइट है जिसपे बहुत अच्छा कंटेंट है, हम कभी वहां तक नहीं पहुंच पाते। यानी कि अगर आपको मेरी वेबसाइट पे पहुंचना है तो आपको मेरे से पूछना पड़ेगा, तो मैं आपको एग्जैक्ट यू आर एल बताऊंगा तो आप जो है उसको ओपन करके मेरी वेबसाइट तक पहुंच सकते थे। अगर एक भी स्पेलिंग इधर उधर कर दिया तो आप मेरी वेबसाइट पर कभी नहीं पहुंच पाएंगे। यही बेनिफिट जो है गूगल के search engine में हमें मिलता है या किसी भी search engine के अंदर हमें मिलता है, जहां पर हम चाहे स्पेलिंग इधर उधर हो जाए, लेकिन ये हमें हेल्प करते हैं एक सही वेबसाइट तक पहुंचने में। तो चलिए फाइनली लास्ट जो हमारा क्वेश्चन है कि टॉप सर्च इंजन्स क्या हैं, या फिर क्या गूगल ही एकमात्र search engine है? तो the answer is no, Google एकमात्र search engine नहीं है। लेकिन अगर पूरे ग्लोब की अगर बात करी जाए तो गूगल के पास में सबसे ज्यादा मार्केट शेयर है, यानी कि सबसे ज्यादा जो डेली बेसिस पे यूज किया जाने वाला प्लेटफॉर्म है वो गूगल का search engine है। इसके बाद में याहू है, उसके बाद में bing है एंड बहुत सारे अदर्स में। अगर हम चाइना की बात करें तो चाइना में जो है गूगल नहीं चलता, वहां पे उनका लोकल एक search engine चलता है, उसका मैं नाम भूल गया, डेफिनेटली मैं आपको लिंक में डिस्क्रिप्शन के अंदर उसको अपडेट कर दूंगा। अगर हम बात करें रशिया की तो वहां पे उनका खुद का एक search engine है। ऐसी कुछ और कंट्रीज हैं जिन्होंने अपने खुद के search engine भी बना के रखे हुए हैं। और यहां पे हम सभी जानते हैं कि गूगल जो है, जो भी चीजें हम सर्च करते हैं उसको स्टोर करता है, हमारा प्राइवेसी का इशू है। तो ऐसे में भी एक और ऐसा search engine है, I think उसको कहते हैं duckduckgo. एक नाम थोड़ा सा फनी लगता है, लेकिन ये एक ऐसा search engine है जो आपकी द्वारा सर्च की गई किसी भी डेटा को या हिस्ट्री को स्टोर नहीं करता है। तो आप अगर ऐसा कोई आपका इंटेंशन है कि आपको चाहते हैं कि आपकी प्राइवेसी मेंटेन रहे, आप क्या सर्च कर रहे हैं वो किसी को पता ना चले, तो आप जो है एक और नए search engine का इस्तेमाल कर सकते हैं जिसको कहते हैं duckduckgo. तो चलिए, I hope कि आपको all about search engine पता चल गया होगा। फिर भी कोई क्वेश्चन है तो do let me know in the comment section. मैं मिलता हूं आपको नेक्स्ट वीडियो के अंदर। Till then stay safe, good bye.